Hello everyone, I am richa sharma और आप सब कैसे हो? आई होप आप सभी अच्छे ही होंगे। और इस वीडियो में हम करेंगे exercise three present perfect tense की। प्रेजेंट परफेक्ट टेंस मैंने पिछली वीडियो में स्ट्रक्चर करा दिए हैं, तो आप उस वीडियो को ज़रूर देखें, उसके बाद ही एक्सरसाइज की शुरुआत करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले change the voice of the following sentences. आपको वॉइस चेंज करनी है, एक्टिव में है तो पैसिव में चेंज करना है और पैसिव में है तो उसे एक्टिव में चेंज करना है। फर्स्ट देखते हैं, we have made all arrangements. हमने सभी अरेंजमेंट्स कर दिए हैं। तो क्या कर दिए हैं हमने? सारे अरेंजमेंट्स। तो ऑब्जेक्ट क्या हुआ आपका? ऑल अरेंजमेंट्स। तो ऑल अरेंजमेंट्स हम सबसे पहले आगे लिखेंगे। सबसे पहले पैसिव वॉइस बनाते समय हमें सबसे पहले फाइंड करना होता है हमारा ऑब्जेक्ट कौन सा है, क्योंकि ऑब्जेक्ट ही आगे उठ के आता है, पैसिव वॉइस में वो सब्जेक्ट बन जाता है। इसलिए सबसे पहले हमें ऑब्जेक्ट फाइंड करना होता है। तो हमने फाइंड कर लिया और ऑल अरेंजमेंट्स आपका सब्जेक्ट बन जाएगा। इसके अकॉर्डिंग हैव आएगा और इसमें ऐड कर देंगे बीन। मेड का मेड रहेगा क्योंकि वर्ब की थर्ड फॉर्म ही का ही यूज़ होता है, तो ये भी थर्ड है और ये भी थर्ड है। बाय लगाएंगे और बी को हम चेंज कर देंगे अस में। ओके, ये बन गया हमारा पैसिव वॉइस। नेक्स्ट है we have sent them invitations. हमने उनको इनविटेशंस भेजे हैं। तो क्या भेजे हैं? इनविटेशंस। तो इनविटेशंस आ जाएगा उठ के आगे। इनविटेशंस के अकॉर्डिंग हैव आ गया, फिर बीन, सेंट का सेंट किसको? देम। तो टू लगा के हमें देम लिखना है। उसके बाद बाय और बी को चेंज कर देना है अस में। ये इसका पैसिव वॉइस बन गया। नेक्स्ट है I have never tasted this dish before. मैंने यह डिश पहले कभी नहीं चखी है। तो क्या नहीं चखी है? यह डिश, दिस डिश। तो दिस डिश पहले आ जाएगा, इसके अकॉर्डिंग हैज़, फिर नेवर का नेवर, फिर बीन, टेस्टेड, बाय और आई चेंज हो जाएगा मी में, मी और बिफोर दे रखा है तो लास्ट में बिफोर लिखना है। ठीक है, नेक्स्ट है आपका they have not taken any notice of me. उन्होंने मेरी कोई भी सुध नहीं ली है। तो क्या नहीं ली है? मेरी सुध। सुध मतलब होती है मेरे बारे में कुछ नहीं, मतलब जानकारी नहीं ली है, मेरे मुझसे कुछ पूछा नहीं है। ठीक है, तो इसमें ऑब्जेक्ट क्या हुआ? एनी नोटिस ऑफ मी। तो ये आ गया पहले एनी नोटिस ऑफ मी, फिर इसके अकॉर्डिंग हैज़ आ गया, फिर नॉट क्योंकि ये नेगेटिव है तो नॉट आ गया, फिर बीन, बीन ऐसा मत कर देना हैज़ के बाद लगा दो, पहले नॉट आएगा उसके बाद बीन लिखा जाएगा, फिर टेकन का टेकन, फिर बाय और दे का हो जाएगा देम। तो ये बन गया इसका पैसिव वॉइस। नेक्स्ट करते हैं the cat has not drunk all the milk. बिल्ली ने सारा दूध नहीं पिया, तो क्या नहीं पिया? सारा दूध, ऑल द मिल्क. तो ऑल द मिल्क इसमें क्या है? ऑब्जेक्ट, वो आएगा सब्जेक्ट बन के। ऑल द मिल्क हैज़, इसके अकॉर्डिंग हैज़ लग गई, नॉट लग गया, बीन, ड्रंक का ड्रंक हो गया, बाय हो गया, फिर द कैट सब्जेक्ट है वो ऑब्जेक्ट बन जाएगा द कैट. ठीक है, तो नेम किसी का चेंज नहीं होता है, प्रोनाउंस चेंज होते हैं, जैसे कि हो गया बी का अस हो जाता है, ठीक है, ही का हिम हो जाता है, शी का हर हो जाता है, पर यू का यू ही रहता है, ठीक है, वो चेंज होता है। नेक्स्ट है six, has the film been seen by you, क्या तुम्हारे द्वारा फिल्म देखी गई, क्या तुम्हारे द्वारा फिल्म देखी गई है? तो आप देखते ही अंदाज़ा लगा गए होंगे कि यहाँ बीन भी है और बाय भी है, इसका मतलब ये पैसिव में बना हुआ है, तो हमें किसमें चेंज करना है? एक्टिव में। तो इंट्रोगेटिव है तो सबसे पहले हमें हेल्पिंग वर्ब भी लिखनी होगी। तो पैसिव वॉइस का ऑब्जेक्ट एक्टिव वॉइस का सब्जेक्ट होता है, तो जो यू है वो स्टार्टिंग में आएगा और यू के अकॉर्डिंग हैव आएगा। हैव यू, सीन का सीन और द फिल्म का द फिल्म, ये इसका बन गया एक्टिव वॉइस। नेक्स्ट है seven, have they not visited Delhi, क्या वे दिल्ली नहीं गए हैं? तो या फिर उन्होंने, क्या उन्होंने दिल्ली विजिट नहीं किया है? तो किसको विजिट नहीं किया है? दिल्ली को। मैं एक चीज़ और बता दूं कि अगर ऑब्जेक्ट फाइंड करना है तो आपकी जो मेन वर्ब होती है, जैसे कि मेड हो गई, जैसे ये है मेड हो गया, सेंट हो गया, तो इसके बाद जो होगा वो आपका क्या होगा? ऑब्जेक्ट होगा। ठीक है, तो ऐसे ही इस वाले सेवन वाले सेंटेंस में विजिट के बाद आ रहा है दिल्ली, तो दिल्ली के अकॉर्डिंग दिल्ली सबसे पहले आएगा, फिर सब्जेक्ट बन के दिल्ली के अकॉर्डिंग हैज़ लगाया, हैज़ दिल्ली, फिर नॉट, फिर बीन, फिर विजिटेड, फिर बाय, और वहाँ था दे, तो दे का हो गया देम, ये बन गया पैसिव वॉइस। नेक्स्ट है how have you earn money, तुमने पैसे कैसे कमाए? तो क्या कमाए? पैसे, तो पता चल गई ऑब्जेक्ट क्या है? मनी। तो इंट्रोगेटिव है तो हाउ का हाउ रहेगा, हाउ, फिर मनी के अकॉर्डिंग हैज़ आएगा, मनी आगे आ जाएगा मनी, फिर बीन लगाना है, बीन हमेशा सब्जेक्ट के बाद लगाना है, अर्न का अर्न हो गया बाय, और यू को यू में ही चेंज हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है what has been bought by you, तुम्हारे द्वारा क्या खरीदा गया। ठीक है, तो आप देख रहे होंगे बीन लगा हुआ है और बाय, इसका मतलब ये पैसिव में बना हुआ है, हमें किसमें चेंज करना है? एक्टिव वॉइस में। तो वाट का वाट रहेगा, इंट्रोगेटिव है, ठीक है, तो यू आगे आ जाएगा हमारा, क्योंकि पैसिव वॉइस का जो ऑब्जेक्ट होता है वो एक्टिव वॉइस का सब्जेक्ट होता है, तो यू आगे आ गया, यू के अकॉर्डिंग हैव लग गया, तो वाट हैव यू बॉट का बॉट। ठीक है, नेक्स्ट है आपका why have you not beaten him, तुमने उसको क्यों नहीं पीटा है। तो किसको? उसको, मतलब कि ऑब्जेक्ट क्या है? हिम। तो वाई का वाई लिखा, ही आगे आएगा तो ही के according has, why has he, not का नॉट, फिर बीन, फिर बीटन, फिर बाय और यू का यू में चेंज हो गया। नेक्स्ट करते हैं, where have they placed my book, उन्होंने मेरी बुक्स कहाँ रख दी हैं। तो क्या रख दी है? माई बुक्स, इसका मतलब ऑब्जेक्ट माई बुक्स है। तो वेयर का वेयर ही लिखना है, फिर माई बुक्स के अकॉर्डिंग हैव, माई बुक्स आगे आ गया माई बुक्स, फिर बीन लगाना है, फिर प्लेस्ड, फिर बाय और फिर दे का देम हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट करते हैं, नेक्स्ट करते हैं twelve, has he not astonished you, क्या उन्होंने तुम्हें चकित नहीं किया। तो किसको नहीं चकित किया? तुमको, यू, इसका मतलब ऑब्जेक्ट क्या है? यू। तो इंट्रोगेटिव है तो यू के अकॉर्डिंग पहले हमें हैव लिखना है क्योंकि यहाँ भी हेल्पिंग वर्ब लिखी गई है। तो हैव, फिर यू, फिर नॉट का नॉट, फिर बीन, फिर एस्टोनिस्ड, फिर बाय और ही चेंज हो जाएगा हिम में। ठीक है, next, your brother has done a lot in this matter, तुम्हारे भाई ने इस मैटर में बहुत कुछ किया है। तो क्या क्या है? बहुत कुछ। तो ए लॉट जो है वो आपका ऑब्जेक्ट है इसमें, तो वो आपका सब्जेक्ट बन गया पैसिव वॉइस का। A lot has, a lot के अकॉर्डिंग हैज़, फिर बीन लगाना है, फिर डन, फिर बाय योर ब्रदर आ जाएगा और क्या बचा? इन दिस मैटर, वो लिखना है इन दिस मैटर। ये हो गया आपका थर्टीन। अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही हो तो लाइक और शेयर करना ना भूलें, और कोई भी आपका कमेंट, कोई भी आपका डाउट हो तो कमेंट ज़रूर करें। नेक्स्ट करते हैं, I have not stolen your clothes, मैंने तुम्हारे कपड़े नहीं चुराए हैं। तो क्या नहीं चुराए हैं? तुम्हारे कपड़े, योर क्लॉथ्स। तो योर क्लॉथ्स स्टार्टिंग में आ जाएगा, योर क्लॉथ्स, इसके अकॉर्डिंग हैव आ गया, फिर नेगेटिव है तो नॉट, फिर बीन, स्टोलन का स्टोलन, फिर बाय, फिर आई चेंज हो जाएगा मी में तो मी, ये बन गया पैसिव वॉइस। नेक्स्ट है, why has the car been sold by you, तुम्हारे द्वारा कार क्यों बेची गई, बेची गई है, तुम्हारे द्वारा कार क्यों बेची गई है। तो आप देख रहे होंगे बीन भी है और बाय भी है, इसका मतलब पैसिव वॉइस में बना हुआ है। हमें किसमें चेंज करना है? एक्टिव वॉइस में। तो वाई का वाई लिखेंगे, फिर पैसिव वॉइस का जो ऑब्जेक्ट होता है बाय के बाद वाला, वो एक्टिव वॉइस का सब्जेक्ट होता है, तो फिर सब्जेक्ट लिखेंगे और उसके according have, why have you, sold का सोल्ड आ जाएगा और द कार का द कार. एक्सरसाइज फिनिश होती है और प्रेजेंट टेंस के सारे आ, सारे टेंसेस फिनिश हो गए, क्योंकि चार टेंसेस होते हैं प्रेजेंट के, लेकिन जो पैसिव वॉइस है वो सिर्फ तीन टेंसेस का ही बनाया जाता है। जो फोर्थ टेंस होता है प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस का पैसिव वॉइस नहीं बनाया जाता। और नेक्स्ट वीडियो में हम करेंगे पास्ट की, पास्ट टेंस की शुरुआत। पास्ट टेंस में सबसे पहले पास्ट इंडेफिनिट टेंस के स्ट्रक्चर्स हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.